दोस्तों एक बड़ी खुशखबरी Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण दो हज़ार तेईस चौबीस के अंतर्गत। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा दो हज़ार तेईस चौबीस के अंतर्गत कितने लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है Pradhan Mantri Awas Yojana के ऑफिशियल पेज पर। तो दोस्तों इससे पहले हम लोग जान लेते हैं दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत कितने लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग पूरा डिटेल्स में देख सकते हैं, यहाँ पर छब्बीस लाख से भी ज़्यादा लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत, जिसमें दोस्तों लक्ष्य रखा था दो हज़ार बाईस तेईस और दो हज़ार तेईस चौबीस के अंतर्गत एक करोड़ लाभार्थियों का। तो दोस्तों इसमें अभी तक छब्बीस लाख लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। यहाँ पर आपको पूरा डिटेल्स में देखने को मिल जाएगा किन किन राज्य के अंतर्गत कितने लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सबसे ज़्यादा किस राज्य के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण के ऑफिशियल पेज पर। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सबसे ज़्यादा वेस्ट बंगाल के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दो दो लाख बिरासी हजार से भी ज़्यादा लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। और दूसरे सबसे ज़्यादा किसमें रजिस्ट्रेशन हुआ है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के अंतर्गत दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है, नौ लाख तीस हजार से भी ज़्यादा लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आप लोग तीसरे देख सकते हैं, तीसरे नंबर पर कौन आता है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं छत्तीसगढ़ तीसरे नंबर पर आता है, चौरानबे हजार लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो दोस्तों दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत छब्बीस लाख लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। और दोस्तों इन सभी लाभार्थियों को पैसा भी मिल चुका है, इन सभी लाभार्थियों को आवास भी मिल चुका है अभी तक। और दोस्तों अब हम आपको बताएंगे दो हज़ार तेईस चौबीस के अंतर्गत कितने लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हुआ है। यहाँ पर आपको दो हज़ार तेईस चौबीस को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे दोस्तों हम यहाँ पर दो हज़ार तेईस चौबीस को सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद दोस्तों हम जैसे ही नीचे आएंगे यहाँ पर आपको पूरा डिटेल्स में देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन का संख्या यहाँ पर एक, मतलब दोस्तों अभी तक एक लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन हुआ है, वो भी दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं छत्तीसगढ़ के अंतर्गत एक लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन हुआ है दो हज़ार तेईस चौबीस के अंतर्गत। तो दोस्तों आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, तो रजिस्ट्रेशन होना जारी हो चुका है सभी राज्य के अंतर्गत। अगर दोस्तों आप अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो दोस्तों इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। आपको अपने ब्लॉक कार्यालय पर जाना होगा और वहां पर जाके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सभी ब्लॉक कार्यालय पर रजिस्ट्रेशन होना शुरू हो चुका है। जैसे ही दोस्तों आप रजिस्ट्रेशन करते हैं, आपका एक महीना के अंतर्गत Pradhan Mantri Awas Yojana के ऑफिशियल पेज पर आपका नाम को ऐड कर दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपका दस से पंद्रह दिन के बाद आपका वेरीफाई किया जाएगा, आपका हाउस सेक्शन किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपका पाँच से दस दिन के अंतर्गत पहली किस्त का पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा। और दोस्तों आपको तीन महीना के अंतर्गत आपको Pradhan Mantri Awas Yojana का लाभ मिल जाएगा। तो दोस्तों जानकारी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।